जय श्री कृष्णा दोस्तों। दोस्तों आ गया सर्दियों का मौसम तो इसमें कुछ चटपटा खाने का मन करता है। तो आज हम बनाए हैं आलू का पराठा। सबसे पहले तो आपका हमारे YouTube चैनल में स्वागत है तहे दिल से। और इस मौसम में अगर कुछ इस तरह से मिल जाए तो उसका स्वाद ही क्या खूब रहता है और बहुत अच्छा लगता है। और इसे हम कैसे बनाए हैं इसको आपको हम दिखा रहे हैं। तो हमारा परिवार काफ़ी लंबा है, दस या बारह लोगों का है। इसके लिए हम ये दो किलो हमारा गेहूँ का आटा है और इसमें हम नमक डाले हैं, अजवाइन डाले हैं और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाले हैं ताकि हमारा ये आटा टाइट ना हो और पराठा भी हमारा बहुत ही अच्छा बने, बिल्कुल मुलायम। तो इसको हम इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे और आटे का सादापन भी नहीं रहता अगर उसमें आप नमक ऐड कर दो, जीरा डाल दीजिए ना, अजवाइन, सॉरी, अजवाइन आप मिक्स कर दें तो उसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। इस तरह से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। तो सबसे पहले हम आटे को इसलिए दिखा रहे हैं कभी हमारी आलू बॉयल हो रही है और उसको हम निकाल के ठंडा होने के लिए रख दिए हैं। तो आटा लगाना ज़रूरी है तो हम अगर आटे को रेडी करेंगे तो उसके बाद हम चोखा बनाएँगे। और सर्दियों के मन में मौसम में इस तरह से कुछ खाने का मन करता है तो आप ऐसे इसको बना लें। और ये देखिए हम अपना आलू उबाल के इसका छिलका उतार लिए हैं। और इसके लिए अभी तो नए आलू मार्केट में आई नहीं है तो ये पुराने वाले आलू है तो इसमें एक लाल आलू आती है, लाल छिलके वाली, वही हम मंगाए हैं क्योंकि एक दूसरी जो आती है उसका मीठा स्वाद होता है, उसको आप बॉयल करेंगे तो थोड़ा उसका चोखा जो है बहुत ही मुलायम, यानी गीला गीला होता है तो उसको भरने में काफ़ी दिक्कत होती है। तो ये लाल छिलके वाली आलू बहुत अच्छी होती है तो इसको आप बॉयल करके इसका छिलका उतार लें और पहले हाथों से आप इस तरह से छोटा छोटा टुकड़ा कर लें। और इसके बाद हम लेंगे गिलास, उस गिलास से, उसकी पेंदी से हम इसको एकदम बिल्कुल दबा दबा के बिल्कुल महीन सा बना लेंगे। तो इसमें नमक भी बहुत अच्छे से ऐड होता है, अगर आप इस तरह से कर लें। तो इस तरह से आप इसको अच्छे से मसल लें ताकि इसमें टुकड़े ना हो। और अब हम इंडक्शन को ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म करेंगे। तो कढ़ाई को हम पहले गर्म होने के लिए रख दिए थे तो इससे वो काली हो गई है। फिर उसको बंद करना पड़ा क्योंकि हमारा मटेरियल तैयार नहीं हुआ था।
और उसी समय आप आलू के चोखे में नमक को भी ऐड कर दें, ताकि बाद में बराबर मिलाने में दिक्कत होता है। और इसमें हम जीरा डाले हैं और एक पिंच या एक चुटकी जो भी कहो हींग डाले हैं तो ये अच्छे से हमारा पक जाए। और ये है लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, इसको हम खलबट्टे में अच्छे से कूट लिए हैं। अगर आप खड़ा डालेंगे तो इसमें उतनी अच्छी महक नहीं आएगी। अगर आप सब्ज़ी बनाते हैं या चोखा बनाते हैं तो इस तरह से आप कूट के डालिए या सिलबट्टे पे पीस के डालिए तो वो अच्छी तरह से सब्ज़ी में मिल जाता है और उसकी सुगंध अच्छी आती है और स्वाद भी बहुत अच्छा बनता है। तो इस तरह से इसको आप पलटे से चला दें ताकि तेल में ये अच्छे से पक जाए। और अब हम इसमें इसको थोड़ा स्लो कर दे रहे हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा तेल हमारा गर्म हो गया है। इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच से कम थोड़ा हल्दी, इसमें कलर लाना है। और अब हम डालेंगे इसमें मिक्स मार्केट से आता है राजेश मसाला तो हम लोग अक्सर वही खाने में उसको इस्तेमाल करते हैं, इसमें सब कुछ मिक्स रहता है। धनिया, हल्दी और सारे गरम मसाले, तो इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है। इसको हम अच्छे से तेल में पका लेंगे और इसे भी हम पलटे से चला लेते हैं। तो हमारा मसाला, हल्दी ये सब अच्छे से पक गया है। और हम आलू के चोखों को जिसमें हम नमक मिला के रखे हैं, बिल्कुल अच्छे से इसको मसल दिए हैं। अब इसको हम मसाले में ऐड करेंगे। आप इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालिए और ये देखिए हमारा आलू का चोखा कितना सख्त है। अगर ये ज़्यादा लूज़ हो जाता है चोखा तो भरने में काफ़ी दिक्कत होती है। तो इसलिए आप इस तरह के आलू को बॉयल करें जिससे कि चोखा आपका इस तरह से टाइट रहे और पूड़ी, पराठा, कचौड़ी जो भी आप बनाएंगे वो आप अच्छे से भर सकते हैं, मतलब आसानी होगी आपको भरने में और फटेगा नहीं। तो इस तरह से हम इसको मैश कर लेते हैं और इसमें हल्दी, धनिया हरी धनिया इसको हम कट करके डालेंगे। सॉरी, आप इसको भी अच्छे से ऐड कर लें। और वैसे तो इस चोखे के हिसाब में नमक थोड़ा कम लग रहा है। इधर हमारी सेवई भी पक रही है, तो इसमें हम नमक थोड़ा टेस्ट किए कम लग रहा था, इसलिए हम ऊपर से फिर से डाल रहे हैं। अब इसको हमको अच्छे से मिलाना है। तो गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, फ्रेंड, दोस्त, हमसे बड़े जो भी हैं, तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ये आपसे विनती है। और चोखे के इस तरह से हम बना के स्लो फ्लेम पर कम से कम दो या तीन मिनट के लिए ढक के रख देते हैं।
और हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर रखेंगे तवा और चोखा हमारा ठंडा हो रहा है। और आटा भी हम पहले से लगा के रख दिए हैं, जिसे हम आपको पहले दिखा दिए हैं। तो भैया, परिवार काफ़ी लंबा है, इसलिए हम खड़ा हो के इतना सारा पराठा या पूड़ी नहीं बना पाते हैं, इसलिए हम गैस चूल्हे को नीचे उतार लिए हैं। और काफ़ी समय लगता है, एक डेढ़ घंटे लगता है बनाने में। तो इस तरह से हम आटे को लेते हैं, उसका एक रोल बनाते हैं छोटी छोटी एक मीडियम साइज़ की टिक्की लेते हैं और उसको हम हाथों से एक रोल बना लेंगे और ये हमारा चोखा है, ये बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो टिक्की के ऐसे आप दिए के आकार में ऐसे घुमा घुमा के एक रोल बना लें और इसमें हम आलू का चोखा एक टिक्की बराबर लेंगे, इस तरह से घुमा घुमा के इसके मुंह को हम अच्छे से बंद कर देंगे ताकि बेलते समय ये खुले ना। तो इस तरह से आप इसको बना लें। तो हम ऐसे इसको हाथों से फिर घुमा लेते हैं ताकि इसमें चोखा बराबर से आटे के साथ चारों तरफ फैल जाए। और अब हम बेलन से इसे बेल लेंगे। और बेलते समय अगर हमारे आलू का चोखा सही है और हमारा आटा भी बराबर का है तो ज़रा सा दिखता भी है तब भी हमारी पूरी या पराठा अच्छे से फूलेगा और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है दोस्तों। तो ये देखिए हम पराठे को तवे पर डाल दिए हैं, बहुत अच्छी खुशबू आती है। बच्चे तो लाइन लगा के खड़े हैं, जल्दी से दीजिए, जल्दी से दीजिए। और इसी तरह से हम एक दूसरा भी आपको दिखा रहे हैं, तो उसको भी हम इस तरह से रोल बना के एक छोटा सा बॉल बना के इसमें सेट करेंगे। जितना हमारा टिक्की है उसी हिसाब से हमको ये चोखा लेना है। अब इसको हम अच्छे से इस तरह से घुमा देंगे और उधर हमारा पराठा तवे पे अच्छे से पक रहा है और हमारी छोटी देवरानी बना रही हैं चटनी धनिए की। तभी हम आपको पहले चटनी और पराठा देंगे नाश्ते के लिए। इसको हम पलट लेते हैं। गैस को हम स्लो फ्लेम पर बनाएंगे। पराठे को बहुत हाई फ्लेम नहीं करना है, नहीं तो पराठा आपका जल जाएगा और पकेगा नहीं अंदर से। इस तरह से आप उलट पुलट कर इसको पकाइए और देखिए कितने अच्छे से हमारा ये पराठा फूल के रेडी हो रहा है। देखिए अब हमको इसको बार बार घुमा के उलट के पलट के पकाना है। पराठे के इस तरह से किनारों पर भी हमको चिमटे से दबा देना है ताकि इसका किनारा भी अच्छे से पक जाए।
ये देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा फूल रहा है। और इसके साथ आप धनिया और टमाटर की चटनी मिल जाए तो क्या बात है। तो हम इसके साथ बनाए हैं धनिया की चटनी है और सेवई है। तो ये देखिए हमारा पराठा पक गया है और एक बर्तन लेंगे, उसमें हम इसको हटा लेंगे। ये देखिए इस थाली में हम इसको अलग से रख लेते हैं और अब हम दूसरा डालेंगे। तो हमको थोड़ा फास्ट करना है क्योंकि गैस है, इस पर तवा हमारा खाली ना जाए। दिखाने के चक्कर में हमारा तवा खाली हो गया है। तो इस तरह से आप दूसरा भी बेल के तवे पर डाल दें और हाथों से आप थोड़ा सा इसको सेट कर दें ताकि बीच में कहीं भी इधर उधर उठा ना हो। और हम एक और दिखा रहे हैं बना के आपको कि हम अपने गांव में, अपने घर में कैसे बनाते हैं। तो इस तरह से आप फिर से एक छोटा सा टिक्की लें, उसमें इस तरह से आप बेल कर भरें और इसको हम पलट लिए हैं। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा इसका स्वाद होता है। ठंडियों में तो हफ्ते में तो एक बार बन ही जाता है, नाश्ते में या रात के समय के खाने में हम लोग इसे बनाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है। बाज़ार का टिक्की समोसा ये सब भूल जाता है इसके आगे। अगर आप मन से बनाएं और अच्छे से तो बहुत ही बेहतरीन स्वाद होता है इसका। बताइए हमारा पराठा आपको कैसा लगा। और ये धनिए की चटनी भी हम आपको दिखा रहे रहे हैं। तो इस तरह से आप इसको उलट पलट के अच्छे से सेक लें। अभी हमारा पराठा अच्छे से पका नहीं है। तो पहले हमारी मम्मी लोग भी बनाती थी तो लोग चूल्हे पे बनाती थी, हम भी कभी-कभी चूल्हे पे बनाते हैं और बना के दिखाएंगे चूल्हे पर भी, क्योंकि ठंडी आ गई। अगर हम चूल्हे पे बनाते हैं तो आज भी लगेगा गरम गरम। ये देखिए गरम गरम पराठा हमारा तैयार हो गया है। इस तरह से इन सारे पराठे को हम आपको बना के दिखा दे रहे हैं। एक एक करके हम रेडी कर लेंगे और चिमटे से आप इसके बाहरी हिस्से को भी अच्छे से दबा दबा के पका लें। तो दोस्तों कैसा लगा? ये देखिए हमारा पराठा बन के तैयार हो गया है इतना सारा झटपट।
और अब हम एक प्लेट में, देखिए इसमें आलू दिख रही है, लेकिन आलू बाहर गिरेगी नहीं क्योंकि हमारा चोखा सही आलू का था, टाइट है। और ये पराठा और ये है धनिए की चटनी और सेवई भी उधर तैयार हो रही है। तो हम आपको सेवई का वीडियो पहले दिखा दिए हैं इसके पहले में। सेवई के साथ भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो लीजिए खाइए और इसी के साथ हम वीडियो के एंड करते हैं। धन्यवाद।